Headline आप पहुंचा टिकरी बॉर्डर पर। मैं आपके साथ राहुल सैनी। जो ये ग्राउंड लेवल की रिपोर्टिंग हम आपको टिकरी बॉर्डर से दिखा रहे हैं। तमाम किसान आए हुए हैं, जो हरियाणा लगा लीजिए, पंजाब लगा लीजिए, राजस्थान लगा लीजिए, सभी किसान अपना बढ़ चढ़ कर भाग ले रहे हैं और ये आंदोलन एक का कारवां बढ़ता ही जा रहा है दिन प्रतिदिन और किसानों की संख्या भी इसमें काफी बढ़ती जा रही है। और यहाँ पे किसान लंगर तैयार कर रहे हैं। शाम का समय हो गया चार या पाँच बजे और ये लंगर की तैयारी कर रहे हैं। इनसे जरूर जानेंगे भी ये कहाँ से आए हुए हैं और इनका आने का क्या उद्देश्य है। नमस्कार जी।
हाँ जी, पहले गल तो आपके मीडिया का बहुत बहुत धन्यवाद जो किसानों को आपके द्वारा सरकार तक आवाज़ आ रही है। दूसरी बात ये है कि हम पंजाब में एक अक्टूबर से रेलवे लाइनों पर बैठे थे, जहां दो काम हुए, एक तो हमें वहां अनुशासन सीखा, दूसरे नंबर पर हम जत्थेबंद लोगों को किया। वो जत्थेबंद किए हुए का रिजल्ट ये है कि आज हम दिल्ली, जो हरियाणा का खट्टर कहता था कि हरियाणा नहीं करने देंगे, हम हरियाणा के सभी बॉर्डर तोड़कर दिल्ली की धरती पर, दिल्ली की हिक पर जमे बैठे हैं। उतनी देर साडा जेह्ड़ा आंदोलन आ जो काले कानूनों के खिलाफ चला हुआ है थमेगा नहीं जब तक ये काले कानून वापस नहीं होंगे।
जो हरियाणा के लोग और जो कुछ राजनीतिक लोग ये कह रहे हैं कि ये किसान तो हरियाणा के आए हुए नहीं है, पंजाब के ज्यादातर आए हुए हैं, उन लोगों को क्या कहना चाहोगे आप?
नहीं, आप हाथ रंगने को कहते हो ना आरसी, क्या जो आपको दिखाई दे रहा है वो सबूत है। हमारे जहाँ हरियाणा की दलाल खाप बैठी है उसमें देखो कितना इकट्ठ है। हरियाणा के लोग और पंजाब के लोग ही नहीं, यूपी के लोग, राजस्थान के लोग और महाराष्ट्र के लोग भी चले हुए हैं, आंध्रा के लोग भी चले हुए हैं, पूरे देश के लोग जहाँ इकट्ठे हैं। ये बात नहीं है, ये आंदोलन आज पंजाब का आंदोलन नहीं, ना समूचे भारत का आंदोलन है, पूरा अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर का आंदोलन है। अंतर्राष्ट्रीय पद्धर पर हमारी जी आवाज़ आ अंतर्राष्ट्रीय मीडिया भी उठा रहा है। ये ये नहीं कह सकते ये पंजाब के किसानों का आंदोलन है, ये सभी किसानों का आंदोलन है। सभी किसान धर्म से ऊपर उठकर ये आंदोलन अपने हकों के लिए चला रहे हैं, क्योंकि ये ज़िंदगी और मौत का सवाल है हमारे लिए। जे असीं अपनी ज़मीन बचानी है, अपनी ज़मीर बचानी है तो सानू जे काले कानून वापस कराने होंगे। ते जे इरादे लेकर सभी लोग आ जेह्ड़े Haryana, Punjab, Rajasthan, U P, Andhra, Gujarat, सभी लोग आ जेह्ड़े इकट्ठे हो रहे हैं। जिन लोगों को पता नहीं था ना एम एस पी क्या होती है, अब उन लोगों को पता लगे भी एम एस पी क्या है। भारत सरकार ये कहती है कि ये एम एस पी ख़त्म नहीं होगी। हम भारत सरकार से ये जानना चाहते हैं, आपका यूपी में राज है भाजपा का, क्या यूपी में सभी किसानों को एम एस पी मिलती है? जो पंजाब पंजाब में आके यूपी का झोना क्यों बिकता है? जो यूपी का झोना है, पैडी है, कणक है, बिहार से आकर पंजाब में बेची जा रही है। इसका मतलब ये है, आप जहाँ जहाँ तुम्हारी सरकार है भाजपा की, वहाँ के किसानों की हालत बहुत बदतर है। पंजाब के किसानों की हालत तो अच्छी है, पंजाब के लोग जागृत है। हम पंजाब के लोगों ने सभी देश के लोगों को जागृत कर दिया कि भारत सरकार जो काले कानून थोप कर हमारी ज़मीन छीनना चाहती है। हम एक दो बातें आपसे कहना चाहते हैं। जो ज़रूरी वस्तु शोध एक्ट ट्वेंटी ट्वेंटी है, उसमें इकल्ले किसानों को नुकसान नहीं होगा, बल्कि समूची जनता को जो रोटी खाती है उसको नुकसान होगा, क्योंकि भारत सरकार ने जो बड़ा व्यापारी है उनको खुली छूट दे रखी है कि वो कितना मर्जी स्टोर कर ले, कितने मर्जी ऊंचे दामों पर अपना ਜਿਹੜਾ समान है या ज़रूरी वस्तुएं है बेचे। ਜਦੋਂ जो ਸਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਵਸਤ ਐਕਟ ਮੁਤਾਬਕ ਵਪਾਰੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਵਸਤਾਂ ਸਟੋਰ ਕਰੇਗਾ, ਮਿਨਾਰਟੀ ਕਿੱਲਤ ਪੈਦਾ ਕਰੇਗਾ, ਮਿਨਾਰਟੀ ਕਿੱਲਤ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਸਪਲਾਈ ਕਮ ਕਰੇਗਾ, जब डिमांड बढ़ेगी वो सब चीज़ है ਜਿਹੜੇ ऊंचे रेटों पर बेचेगा। इसका समूची जनता को नुकसान है। दूसरी मंडीकरण बोर्ड की मैं बात करता, आपको पंजाब का मंडी सिस्टम जानना चाहिए। पंजाब का जो मंडी सिस्टम है ना, वो दुनिया का सबसे अच्छा, आप गूगल पर भी सर्च मार लो, सबसे अच्छा मंडी सिस्टम है। जो ਸਾਡੇ अर्थशास्त्री हैं या खेती विज्ञानी हैं, वो कहते हैं कि समूचे देश में पंजाब जैसा मंडी सिस्टम लागू होना चाहिए। भारत के सिर्फ छः प्रतिशत किसानों को एम एस पी मिलती है, चौरानवे प्रतिशत किसानों को एम एस पी नहीं मिलती। चौरानवे जो किसान है वो एम एस पी से वांझे है, उसको एम एस पी नहीं मिलती। जे पंजाब जैसा मंडी सिस्टम पूरे समूचे भारत में लागू हो जाए तो सबको एम एस पी मिलना लाजमी हो तो किसान खुशहाल होगा। हम तो ये चाहते थे कि पंजाब जैसा मंडी सिस्टम हमारे सारे देश में लागू हो, पर भारत सरकार ये चाहती है कि पंजाब का मंडी सिस्टम भी तहस नहस कर दिया जाए, हरियाणा का मंडी सिस्टम जो वो तहस नहस कर दिया जाए। वो बात हुई ना, बंदर और बिजड़े की दोस्ती होगी। बिजड़ा बड़ा अच्छा घर बनाता है, एक पंछी है। जब बिजड़े ने बंदर को कहा भी आपको भी ऐसा घर बनाना चाहिए, बंदर ने कहा भी हम तो बना नहीं सकते, बंदर ने बिजड़े का घर भी ढा दिया। ठीक है ना, ये बात modi ने की है। लोग जो अर्थशास्त्री है वो कहते हैं कि सात हज़ार मंडी की बजाय फोर्टी टू थाउजेंड मंडी है जेड़ी वो होनी चाहिए, पर modi कहता सात हज़ार से बयालीस हज़ार या पैंतालीस हज़ार मंडी नहीं बनेगी, जो सात हज़ार मंडी है उसको भी ख़त्म करना पड़ेगा। ये modi लोकतांत्रिक सरकार मैं नहीं मानता कि modi की सरकार है वो लोकतांत्रिक सरकार है, वो लोकतांत्रिक सरकार नहीं कही जा सकती क्योंकि वो लोगों को लोगों की इच्छाओं का ध्यान नहीं रख पा रही। जो ये लोकतांत्रिक सरकार होती तो उसने पहले पूछना था किसानों से भी कानून बनाना चाहिए या ना बनाना चाहिए, जो किसानों को मंजूर नहीं है। modi ने किसानों के इच्छा के उल्ट वो कानून बनाया है, वो किसानों के लिए घातक है। किसान इतने अनपढ़ नहीं है जितने modi समझता है, क्योंकि अब जी लड़ाई है आप देख रहे हो जरा इकट्ठा किसानों का किसानों का एका वा वो बढ़ रहा है, आर पार की लड़ाई है। ये पक्की बात है कि किसान जीत कर जहाँ जाएंगे, तो किसान हार मारने वाले मतलब नहीं है। हमें कई तरह का भाजपा ने जो चालें चली है, किते हमें खालिस्तानी कहा, कहाँ हमें आतंकवादी कहा, कहाँ हमें पाकिस्तानी कहा, कोई हमें अफगानिस्तानी कहते हैं, पर हम किसान जो समूचे देश का पेट भर रहे हैं, हमारे जो नौजवान हैं, हमारे भाई हैं, हमारे पुत्र हैं, वो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर सीमाओं पर लड़ रहे हैं, उनको भी यह इसका मतलब यह है हम खालिस्तानी आतंकवादी हैं तो हमारे जो भाई फौज का चीन के बॉर्डर पर है या पाकिस्तान के बॉर्डर पर लड़ रहे हैं, क्या वो भी आतंकवादी हैं? जब चीन पे हमला किया तो उनको पंजाब के लोग चेते आते हैं, हरियाणा के लोग चेते आते हैं, ठीक है ना। जब हम अपना हक मानते हैं तो हमें कहा जाता है वे खालिस्तानी है, वे आतंकवादी है, वे पाकिस्तानी है, तरह तरह के। पर modi की जो भी चालें modi ने चली है वो किसान साथियों ने सभी फेल कर दी है, क्योंकि हमारा जो आंदोलन है बिल्कुल शांतिपूर्ण चल रहा है। हम एक अक्टूबर से छब्बीस अक्टूबर तक पंजाब के रेलवे लाइनों पर बैठे रहे, किसी ने किसी के साइकिल की हवा भी नहीं निकाली। अब हम दिल्ली में बैठे हैं, आप जानते हैं कि आज तक किसी ने किसी को गाली भी नहीं दी, किसी का कोई कुछ चुराया नहीं, किसी को कूटा नहीं, किसी को मारा नहीं, ठीक है ना, किसी के साइकिल की हवा नहीं निकाली, किसी का साइकिल पंचर नहीं किया। हमारा आंदोलन पूरी शांतिपूर्ण चल रहा है। modi सरकार को ये बात माननी पड़ेगी कि जो शांतिपूर्ण आंदोलन है ये वो फौज की वरतों नहीं कर सकता, पुलिस की वरतों नहीं कर सकता, क्योंकि असीं सुप्रीम कोर्ट भी धन्नवादी हाँ जिन्होंने ये कहा भी आंदोलन करना लोकतंत्री हक है, ठीक है ना। पर modi सरकार को लोकतंत्र में यकीन नहीं है। हम कहते हैं ये फांसीवादी सरकार है, ये लोकतांत्रिक सरकार नहीं है। लोकतांत्रिक सरकार वो होती है जो लोगों का ध्यान करती है, ठीक है ना। जिवें अब्राहम लिंकन कहता वा, democracy is a government for the people, by the people, of the people, ठीक है ना। इवें अपना लॉर्ड ब्राइस कहता वा, democracy is a government in which everyone has a share. ये वो वो गवर्नमेंट डेमोक्रेसी मानी जाती है जिनमें सभी लोगों का हिस्सा होता है, ठीक है ना। तो modi की क्या है, modi की गवर्नमेंट में किन का हिस्सा हुआ? या तो भाजपा वाले ये मानते हैं हम देश के नागरिक नहीं है, वो, वो मानते हैं भी कि एक पार्टी का राज है। एक पार्टी का राज नहीं होता, जो प्रधानमंत्री है वो कली पार्टी का नहीं है, वो समूचे देश का प्रधानमंत्री होता। modi को ये जानना चाहिए। दूसरी बात ये है कि modi जो सरकार है वो कारपोरेट घराने की सरकार है, वो लोगों की सरकार नहीं है। अंबानी अडानी को वो सब कुछ सभी देश का जो सरमाया वह सौंपना चाहते हैं। हम जो हिंदुस्तान का पूर्ण सरमाया है, जो लोग भगौड़े हुए हैं वो आप जानते हैं किस स्टेट के हैं, क्योंकि भारत के लोग तो ईमानदार हैं, पर modi की स्टेट के लिए हम क्या लफ्ज बरते हैं, क्योंकि जो भगौड़े हुए हैं वह modi के साथी हैं सभी, उनको क्यों भगाया गया ये तो modi जानता है, कोई उस पर एक्शन नहीं हुआ। तो हमें क्या कहा जा रहा है, हम तो कोई पैसा लेके भागे नहीं है, ना हमारा पंजाब का कोई व्यापारी भागा है, हमें आतंकवादी या खालिस्तानी क्यों कहा जाता है? ये तो बहुत माड़ी गल है ना। इसलिए जो modi ने चालें चली है उसमें कोई भी चाल जी सफल हमारे लीडरों ने नहीं होने दी, ना होने देंगे। पूरा शांतिपूर्ण हमारा संघर्ष ਜਿਹੜਾ ਚੱਲੂਗਾ। आर पार की ये लड़ाई है, आर पार की लड़ाई में जो किसानों ने एका दिखाया, समूचे भारत के किसानों ने, उस लड़ाई में हम सफल होंगे, जीतेंगे। ये हमारा पूरा यकीन नहीं, ये पूरा मतलब ਸਾਡਾ ਠਮਾ ਵਾ, ਅਸੀਂ ये लेके आए हैं मन में। मतलब हमें पत्रकार सवाल करते हैं कि इतनी ठंड है, इतनी सर्दी है, कि आपको सर्दी नहीं लगती? पर जब खून गर्म हो तो सर्दी को कोई बात नहीं है। हम अपने हक लेने मांग आए हैं। जो हमारी लड़ाई है वो हक और सच की लड़ाई है। जो हक और सच की लड़ाई है वो उन लोगों का मनोबल ऊंचा होता है। जो modi की लड़ाई है हमारे साथ वो कूड़ की लड़ाई है, झूठ की लड़ाई है। झूठ कभी जीता नहीं है। आपने देखा है राम और रावण में भी जो लड़ाई हुई है, नेकी और बदी की लड़ाई है, उसमें नेकी की जीत हुई है, बदी की हार हुई है। अब भी जो लड़ाई है किसानों की और modi की, ये नेकी और बदी की लड़ाई है। किसान नेकी पर मतलब लड़ रहे हैं, अपने हकों की खातर लड़ रहे हैं, सच्चाई की खातर लड़ रहे हैं। ये सच्चाई की जीत होगी, ये पक्का है, हम जीतेंगे।
जैसा कि आपने कानूनों के बारे में बताया और सरकार के बारे में बताया, मेरे कुछ सवाल हैं। जो आप यहाँ खाना बना रहे हो, जो लंगर बना रहे हो, ये अपने पैसे से बना रहे हो, किसी संस्था द्वारा दिया जा रहा है, कैसे दिया जा रहा है, उसके बारे में कुछ बताओ हमारे दर्शकों।
हाँ जी, जो लंगर है, पहले हम गांव में लोगों से मतलब गाँव घर घर से ये अनाज आया हुआ है, किसी ने दस रुपये दिए, किसी ने सौ दिया, किसी ने एक हज़ार दिया, जितनी जितनी किसी के पास समर्था थी उतना उतना हमारे गांव के लोगों ने दान दिया। वो जो हम चार महीने का आटा, दाल और राशन, चाय पत्ती, दूध सूखा, हम सब कुछ अपने गांव से लेकर आए हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पर जो हरियाणा के लोग हैं वो हमारा बड़ा योगदान पा रहे हैं। लस्सी, दूध सब कुछ हरियाणा के लोग हैं ਜਿਹੜੇ दे रहे हैं। कोई ये ऊपरी शक्ति नहीं है जो हमें दे रहा है, ये हमारे लोगों का इकट्ठा किया हुआ पैसा, इकट्ठा किया हुआ राशन, उससे हम लड़ाई लड़ रहे हैं। हमारी जो सप्लाई लाइन है बड़ी तकड़ी है। हम ऐसे लड़ाई लड़ रहे हैं जैसे बॉर्डर पर फौजी लड़ता है हमारा, क्योंकि हम हमारे गांव से नवे लोग जेड़े आते हैं, पुराने लोग जेड़े वापस चले जाते हैं। जो किसी चीज़ की कमी होती है वो हम गांव में फ़ोन कर कर बता देते हैं, वो हमारी कमी पूरी करते हैं। सप्लाई लाइन जी साडी चलेगी दो महीने, चार महीने, दो साल, चार साल, जितनी भी लंबी लड़ाई होगी हम शांतिपूर्ण तरीके से लड़ेंगे।